Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज कवर करेंगे फाइव मिनट्स में एक इन्वायरमेंटल रिलेटेड न्यूज़ जिस पर बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो न्यूज़ क्या है कि Singalila National Park जो कि वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है, वहाँ पर Red Panda को जो है वो इंट्रोड्यूस कराया जा रहा है उनके कुछ स्पीसीज़ को कि इनका जो है पॉपुलेशन जो है इंक्रीज हो उस एरिया में, ठीक है, और इनका हैबिटेट जो है वो थोड़ा सा स्ट्रांग हो। चलिए जल्दी से जान लेते हैं कि इस इन्फॉर्मेशन के बारे में। सबसे पहले Singalila National Park के बारे में जानते हैं। तो ये कहाँ पर है? ये हाईएस्ट एल्टीट्यूड पार्क जो है नेशनल पार्क कहाँ पर सिचुएटेड है? West Bengal, state of West Bengal में। और बेसिकली एक रिज पे बेस्ड है, ठीक है, ये रिज बोला जाता है सिंगालीला रिज, और ये कहाँ है? दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में, वेस्ट बंगाल की। ये बहुत ही फेमस टूरिस्ट स्पॉट भी है वहाँ का। अब इसके बारे में, पार्क के बारे में क्या है, देखिए it is a major habitat for red panda, इसको डिक्लेयर किया गया है, it is a major habitat for red panda, यहाँ देखने को मिलते हैं। और इसके अलावा देखिए इसका जो बिगनिंग हुआ था, ये पहले ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था, लेकिन लेटर ऑन इसको जो है 1994 में नेशनल पार्क में कन्वर्ट कर दिया गया। अब इसके बारे में आपने जान लिया, थोड़ा सा आगे देखते हैं पांडास के बारे में। तो आपको पता है कि वर्ल्ड ओवर दो, दो त, मतलब दो स्पीसीज ऑफ पांडा मिलते हैं। एक तो आपका जानते हैं जायंट पांडा जो कि फेमस है चाइना में बहुत, और अगर इसका आईयूसीएन हम लोग देखें स्टेटस जो सबसे इंपॉर्टेंट है जिस पर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसका वर्ल्ड ओवर पहले पॉपुलेशन कितना है, अठारह सौ चौंसठ नियर अबाउट, और एक्सटिंक्शन रिस्क जो है जो आईयूसीएन रेड लिस्ट के हिसाब से वल्नरेबल है। वहीं Red Panda जो है ये कितना है, टेन थाउजेंड है करीबन इनका पॉपुलेशन, और इनका जो एक्सटिंक्शन रिस्क है वो इंडेंजर्ड है। तो ये इस पे बेस आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, जायंट पांडा is vulnerable, वहीं Red Panda जो है वो इंडेंजर्ड है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। तो Red Panda जो है वो इंडेमिक है कहाँ पर, जो हमारा जो नॉर्थ ईस्टर्न पूरा पार्ट है और जो नॉर्थ ईस्टर्न हिमालयाज है वहाँ पर ये देखने को मिलता है। तो फॉरेस्ट ऑफ इंडिया, भूटान, जो भी जितने जितने कंट्रीज आते हैं, Nepal, north Myanmar and south China, यहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। अगर स्टेट में बोलें तो स्टेट ने, सिक्किम ने इसको काफ़ी इंपॉर्टेंस दे रखा है और अपना स्टेट एनिमल भी बनाया हुआ है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस स्टेट का जो है ये आपका स्टेट एनिमल है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, इसको प्रोटेक्शन भी काफ़ी मिला हुआ है, हमने देखा कि इसका आईयूसीएन रेड लिस्ट में तो आप देख ही रहे हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको शेड्यूल वन में रखा है wild life protection act of nineteen seventy two। अब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि अगर किसी भी एनिमल को हम लोग शेड्यूल वन में रखते हैं तो उसका क्या मतलब होता है, उसको किस, किस तरह के प्रोटेक्शंस मिलते हैं, क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए। दो तीन चीज़ जो एक्ट्स में खास करके अगर आप इन्वायरमेंट रिलेटेड अगर देखें तो उसमें वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें जितने भी शेड्यूल्स हैं उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके बारे में डिटेल वीडियोस जो है Sleepy Classes मेन चैनल और Sleepy Classes गवर्नमेंट जॉब पर भी है, तो आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए इनको क्या प्रोटेक्शन मिला हुआ है, अपेंडिक्स वन में इनको रखा गया है ऑफ साइट्स। साइट्स आपको इसका फुल फॉर्म अगेन आपके लिए छोड़ते हैं, ठीक है, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन जो है ये बेसिकली इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए कन्वेंशन बनाया गया है। तो आपको क्या करना है, साइट्स का फुल फॉर्म बताना है, और प्लस इसमें जो दो ऑर्गेनाइजेशंस जो रिस्पॉन्सिबल है इसको फ्रेम करने के लिए वो भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो Red Panda के बारे में थोड़ा, थोड़ा सा जो है आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिला होगा डेफिनेटली। इसके अलावा कोई और इन्वायरमेंट रिलेटेड अगर को, कोई भी ऐसा इंट्रोडक्शन होगा या फिर कोई न्यूज़ होगा जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा, उसको हम लोग डेफिनेटली कवर करेंगे। तब तक थैंक यू।